सीने में बलगम हो तो पालक के साथ कलौंजी खाओ। सर में कंघी करने से सर की जिल्द में खून की रवानगी की रफ्तार तेज़ हो जाती है। जो लोग कंघी बहुत कम करते हैं, ऐसे लोगों के बाल बहुत जल्द गिर जाते हैं। निहार मुँह दालचीनी की खुशबू सूंघने से दिमाग तेज़ होता है। जो दाई करवट लेटे उसको जल्दी नींद आ जाती है। ज़्यादा मिर्च मसाले खाने से बहुत जल्द एलर्जी पैदा होती है। शाम को प्याज खाने वाले को बवासीर जैसी बीमारी घेर लेती है। शाम को चावल खाने वालों की चर्बी बहुत तेज़ी से बढ़ती है। शाम को दही खाने वालों का मैदा ख़राब होगा। अगर आप अपने सर के जुएँ ख़त्म करना चाहते हैं और खुश्की दूर करना चाहते हैं तो रोज़ाना चमेली का तेल लगाएं। खाने के फ़ौरन बाद चाय पीने से चाय खाना हज़म नहीं होने देती। अंधेरे में खाना कभी मत खाओ। दूध जलेबी खाने से जिस्म को ताकत मिलती है, जिस्म का दर्द दूर हो जाता है और ज़हनी सुकून हासिल होता है। अगर आपको मैदे की कमज़ोरी हो तो साबूदाना बनाकर सुबह शाम खा लें। चंद दिन इस्तेमाल करने से मैदा ठीक हो जाएगा। अगर आप सोने से पहले शहद चाट लें तो आपको नींद अच्छी आएगी। रोज़ाना ग्रीन टी का एक कप पी लो, ये मैदे में गैस होने से रोकेगा। शाम के वक्त केला खाने से सीने के अंदर बलगम पैदा होता है। अंगूर दिमाग की ज़हानत में इजाफ़ा करते हैं और दिमाग को तेज़ करते हैं। सफ़ेद आटा मैदे के मसाइल बढ़ाता है। सफ़ेद आटे में फ़ाइबर नहीं होता, जिसकी वजह से डिप्रेशन, सरदर्द और मोटापा जैसी बीमारियां होती हैं। बदन में ताकत पैदा करना चाहते हो तो रोज़ाना सुबह घास पर नंगे पांव चलो। हर खाना से आधा घंटा पहले दो गिलास पानी पिएं और खाना खाने के आधा घंटे बाद दो गिलास पानी पिएं। मैदे की बीमारी करीब नहीं आएगी। अगर आपको भूख ना लगने का मसला हो या भूख लगने पर खाने का दिल ना करे तो ऐसे में गुड़ का इस्तेमाल करें। खजूर खाने के बाद फ़ौरन पानी नहीं पीना, इससे हाजमा बिगड़ जाता है। अमरूद मसाने की कमज़ोरी को दूर करता है, पेट के कीड़े ख़त्म करता है और खूनी बवासीर के लिए आबे हयात है। एलोवेरा का पानी गुनगुना करके सर पर लगाने से सर का दर्द दूर हो जाता है। सोने के बाद भी सुस्ती पड़ी रहे या आँखों में नींद बाकी हो तो समझ जाएं दिमाग कमज़ोर होता जा रहा है। निहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत होते हैं।
हरी मिर्च कच्ची खाओ, नज़र तेज हो जाएगी। लहसुन के रस में नमक डालकर पीने से पेट का दर्द गायब हो जाता है। दांत में दर्द हो तो इलायची वाली चाय पियो। पानी कम पीने वाले बंदे के गुर्दे जल्दी ख़राब हो जाते हैं। चने की दाल पीसकर अपने चेहरे पर लेप करो, दाने नहीं निकलेंगे। गुनगुना पानी पीने वाले लोग हमेशा जवान नज़र आते हैं। रात को बार बार पेशाब आने का मसला हो तो रोज़ाना सेब खाया करो। साग या पालक बनाकर खाने से रात को बार बार पेशाब आना बंद हो जाता है। कच्चा दूध चेहरे पर लेप करो, चेहरे की जिल्द खूबसूरत तरोताज़ा नज़र आएगी। जो लोग मछली ज़्यादा खाते हैं वो दिल की बीमारियों में मुब्तला नहीं होते। ज़्यादा सोचने वाला, टेंशन लेने वाला इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नाश्ते में रोज़ाना चार खजूर खाकर ऊपर से दूध पी जाएं, गैस की बीमारी दूर होगी। अनार खाने से रंग लाल होता है। पेट का दर्द हो तो सूरह फातिहा तीन बार पढ़कर पेट पर दम करें, शिफा होगी। कभी खुद पर बुढ़ापा महसूस करने लगो तो रात को छोटी मक्खी का शहद और इंजीर खाकर सो जाओ, जवानी वापस लौट आएगी। जिन लोगों को कब्ज़ जान ना छोड़ रही हो वो रात को दूध में थोड़ा सा मक्खन शामिल करके पी लें, कब्ज़ दूर हो जाएगी। अगर पेट की कोई बीमारी हो तो मसूर की दाल ज़्यादा इस्तेमाल करें। खाना खाते वक्त एक काम करो, बेतहाशा दौलत आएगी। खाना खाते वक्त जो ज़र्रात दस्तरख्वान पर गिरते हैं उनको ज़ाया ना करो, उठाओ और खा जाओ। इन चीज़ों से बीमारियां आती हैं। नहाने की जगह पर पेशाब करना, बैतुल खला में बातें करना, मगरिब के वक्त सोना, बगैर हाथ धोए खाने पर बैठ जाना। मैदे की बीमारी हो तो अचार मत खाएं। कैंसर और दमे की बीमारी में तंबाकू मत खाएं। सूखी खांसी हो तो खजूर खाएं। बवासीर में अमरूद खा लें। टीबी हो तो अंगूर खा लें। खून की कमी हो जाए तो किशमिश खाकर ऊपर से दूध पी लें। अगर पेट की कोई बीमारी हो तो मसूर की दाल का ज़्यादा इस्तेमाल करें। अगर थोड़ा सा काम करने से थकावट हो जाती हो तो किशमिश खाएं। जब थोड़ा सा मुस्कुराने लगते हैं तो हादसे फिर सर उठाने लगते हैं। जो रात को ज़्यादा देर तक जागते हैं उनको पागलपन की बीमारी का ख़तरा है। हफ्ते में एक बार बदन पर तेल की मालिश ज़रूर करो, इससे बदन में चुस्ती आएगी। केला ब्लड प्रेशर कंट्रोल करता है। जली हुई जगह पर अंडे की सफ़ेदी लगा देने से छाले नहीं पड़ते। सरसों का साग खाओ, खून की कमी नहीं होगी। जिस घर में औरत को दुख मिलते हैं वो घर जल्द बर्बाद हो जाता है।
मोटी ख़वातीन ये चीज़ें अगर रोज़ाना खाएं तो दुबली पतली हो सकती हैं। नींबू, अजवाइन और खुश्क मेवा। शुगर के मरीज़ों के लिए कुदरत का अनमोल तोहफ़ा खीरा है, ज़रूर खाएं। बेसन के पकौड़े खाने से ताकत मिलती है और सारा दिन जो जिस्म की टूट फूट होती है वो मरम्मत हो जाती है। मछली खाने वाले लोग दिल की बीमारी से बचे रहते हैं, लाजमी खाएं। गाजर मसाने की खराबियों के लिए फ़ायदेमंद है। खाने के बाद प्लेट को अच्छी तरह साफ़ करो क्योंकि आखिरी लुकमे में सेहत होती है। नीम का रस पियो, फुंसियाँ नहीं निकलेंगी। ज़्यादा नमक मत खाओ, दिल कमज़ोर हो जाएगा। रोज़ाना निहार मुँह दही खाया करो, पेट की तमाम बीमारियाँ दूर हो जाएंगी। दूध के साथ खजूर खाओ, भूलने की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। अंगूर खाने के बाद कभी पानी मत पीना, इससे बदतरीन किस्म का हैजा हो सकता है। आलू की चिप्स खाने से जिल्द पर दाने और मेल पैदा होने का खदशा है। अंगूर गुर्दे की पथरी से बचाते हैं। खाने से पहले कोई भी एक फल खाओ, ज़िंदगी भर बदन में कोई कमज़ोरी नहीं होगी। गाय का दूध चेहरे को निखारता है और जिस्म को सेहतमंद करता है। स्ट्रॉबेरी खा लेने से कब्ज़ और सीने की जलन से निजात मिलती है। चटनी में काला नमक शामिल करने से चटनी काफ़ी दिन तक ख़राब नहीं होगी। सफ़ेद जीरा कैंसर से महफूज रखता है और जिगर के लिए फ़ायदेमंद है। चमेली का फूल सूंघने से गले में बलगम नहीं आती। जो लोग अपनी बेटियों से मोहब्बत नहीं करते, उनको गालियाँ देते हैं, उन लोगों का रिज़्क तंग कर दिया जाता है। हंसना दिमाग में तनाव कम करता है। हंसना इंसान को कई किस्म की बीमारियों से बचाता है। सोने से पहले अदरक का टुकड़ा खा लिया करो, पेट बाहर नहीं आएगा। काम के दौरान हरगिज़ खाना ना खाओ। हमेशा एक वक्त पर खाना खाओ। अगर वक्त गुजर जाए तो खाना मत खाओ। अगर आप ज़रा सा मेहनत वाला काम करते हैं तो हल्का सा इत्र ज़रूर लगा लिया करें। रात को पानी में इमली भिगो दें, फिर उस पानी से बाल धो लें। ये अमल एक हफ़्ता करें और बादाम या नारियल के तेल की मालिश करते रहें, बाल लंबे और घने हो जाएंगे। क्या आपको मालूम है आपकी खांसी से निकलने वाले जरासीम दो मीटर तक सफ़र करते हैं। मछली का तेल नज़र को तेज़ करता है। चेहरे के साथ साथ अगर अपने बदन को खूबसूरत करना है तो रोज़ाना सेब खाओ। प्यासे को पानी पिलाओ, मुरादें पूरी होंगी। तकिए के बगैर सो जाने से कमर का दर्द कम होगा और रीढ़ की हड्डी मजबूत होगी।
अगर आपको भूख ना लगे और भूख लगने पर खाने का दिल भी ना करे तो गुड़ इस्तेमाल करो। एहतलाम के मरीज को रात को खजूर खाने से परहेज करना चाहिए। खजूर खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, हाजमा बिगड़ जाएगा। गाजर का इस्तेमाल करते रहने से दिल के मरीज़ों को फ़ायदा होता है। तुलसी के पत्ते चबाने से पेशाब की जलन में आराम आ जाता है। पेट की चर्बी को चंद दिन में पिघलाना है तो पानी में संतरे के बीज डालकर पी लो। बदन की खूबसूरती बढ़ाने के लिए रोज़ाना इंजीर के पाँच दाने खाओ। सुबह निहार मुँह पचास ग्राम प्याज का रस पीने से गुर्दे की पथरी रेज़ा रेज़ा होकर गिर जाएगी। पालक से सांस की नली और फेफड़ों की खराश दूर होती है और बलगम को पतला करके फारिग होने में मदद करती है। प्याज में शामिल फौलाद खून की कमी को दूर करता है और ताज़ा खून पैदा करता है। दही के साथ बादाम खाओ, ताकत आएगी। हरी चाय में लहसुन शामिल करके पी लो, जिस्म के हर हिस्से में ताकत उभर आएगी। रोज़ाना एक गाजर खाने से एक गिलास खून बनता है। चिराग को फूंक कर मत बुझाओ, इससे दमे जैसी बीमारी हो सकती है। ज़्यादा ठंडे पानी का इस्तेमाल करने वाले लोगों को हार्ट अटैक होता है। कच्चा दूध हड्डियों को मजबूत करता है। पान के पत्ते चबाओ, दिमाग खुल जाएगा। अगर चाहते हो कि जल्दी बुढ़ापा न आए तो खाने में पिसी हुई अदरक का इस्तेमाल करें। चावल हमेशा कम खाओ, दमे की बीमारी नहीं होगी। कपड़े पर दाग धब्बे लग जाएं तो नींबू से धोएं। निहार मुँह टमाटर का छिलका खा लेने से कभी बदन में सुस्ती नहीं होती। छींकें ना रुक रही हों तो खुश्क धनिया लेकर हाथों पर मसल कर सूंघ लें। दांतों का दर्द ना जा रहा हो तो बकरे की चर्बी का तेल दांतों पर लगा दें। गाय का दूध पिया करो, कैंसर से बचाता है। मिसवाक जब भी करें ज़मीन पर मत रखें। मिसवाक को ज़मीन पर रखने वाला इंसान जुनून जैसे मर्ज़ में मुब्तला हो सकता है। जो रोज़ाना अपने हाथ और पाँव के हथेलियों पर तेल लगाकर सोता है वो बहुत सारी बीमारियों से महफूज रहता है। नींद ना आती हो तो एक चम्मच खालिस शहद पी लें और पाँव के तलों के तेल से मालिश करें। ताकत में इजाफ़ा करना है तो हल्दी वाला दूध रोज़ाना इस्तेमाल करो। जिस औरत का वज़न बढ़ रहा हो वह दालचीनी का दाना रोज़ाना खा लें, वज़न चंद दिन में कम होना शुरू हो जाएगा। जो रोज़ाना थोड़ा सा लोबिया खा ले उसका वज़न कुछ दिनों में कम हो जाएगा और ताकत में बेपनाह इजाफ़ा होगा। अपने घर के कोनों में दस दस मरतबा या रज्जा को पढ़कर दम करें, आपका रिज़्क बेतहाशा बढ़ जाएगा और बरकत आएगी। अमरूद खाओ, ज़हनी तनाव में कमी आएगी। कच्ची गाजर खाओ, ये हुस्न पैदा करती है।
जो लोग ज़्यादा मुस्कुराते और खुश रहते हैं उनके अंदर बर्दाश्त की सलाहियत ज़्यादा होती है। जब भी बच्चा पैदा हो तो एक घंटे के अंदर अंदर माँ का दूध बच्चे को ज़रूर पिलाओ। ज़्यादा सोने से याददाश्त में कमी आती है। घर में गरीबी लाने वाली चीज़ें, रिश्तेदारों से बदसलूकी, रात को झाड़ू लगाना, दरख्त के नीचे पेशाब करना। अगर आपको पेट का दर्द है तो पुदीने के पत्ते चबा लें। रात को वज़ू करके सोने से बरकत होती है। ज़्यादा पानी पीने वाला बंदा हमेशा ताकतवर और तवाना रहता है। ज़्यादा खाने वाला हमेशा सुस्त रहता है। ज़्यादा बोलने वाला कम अकल इंसान होता है। ज़्यादा मोटा बंदा कामचोर होता है। सूरह रहमान को दिन में बार बार सुनने से जिस्म में कैंसर के सेल्स ख़त्म हो जाते हैं। जो लोग खड़े होकर कपड़े तब्दील करते हैं वो रिज़्क की तंगी में मुब्तला रहते हैं। पाँव के बल बैठकर कोई काम ना करें, इससे आपकी नज़र पर असर पड़ेगा और नज़र कमज़ोर होती है। खड़े होकर कंघी करने वाले लोग जल्दी बूढ़े हो जाते हैं क्योंकि सीधा असर इंसान के दिमाग पर पड़ता है। पुरानी से पुरानी खांसी भी दूर करनी है तो अमरूद की राख खाएं। स्किन को नमक से मसाज करोगे तो स्किन अंदर तक साफ हो जाएगी और जिल्द की रौनक उभर आएगी। शीशे को चमकाना है तो आलू के छिलके साफ करो, चमक जाएगा। जिन लोगों के मुंह में अक्सर छाले हो जाते हों वो खाने के बाद सौंफ खाया करें। दही अगर ज़्यादा खट्टी हो जाए तो ज़ाया ना करो, उसमें अपने जेवरात वगैरह भिगो दें और धो लें, जेवर चमक जाएंगे। छोटे बड़ों के एलर्जी का बेहतरीन नुस्खा। नहाने के बाद थोड़ा सा सरसों का तेल उसमें चंद कतरे पानी के शामिल करके गीले जिस्म पर लगा लो और तौलिया इस्तेमाल ना करो। माँ बाप के झगड़े देखने वाले बच्चे नाफरमान बन जाते हैं। अगर आपकी टांगों का दर्द ना जाता हो तो रोज़ाना निहार में दस बादाम जो रात को भिगो कर रखे हों खा लो, चंद दिनों में दर्द चला जाएगा। सुबह उठने से परिंदों के लिए ताज़ा पानी रखने से बेतहाशा रिज़्क आता है। रोज़ाना एक छोटी इलायची ज़रूर खा लिया करो, बहुत फ़ायदा होगा। अगर आपको नींद ना आ रही हो तो 10 से 15 मिनट तक अपने आप को कोई हरकत ना दें, आपको जल्दी नींद आ जाएगी।